How do search engine rank your content? Search engines आपके content को किस तरह से rank करते हैं? इस process को understand करना बड़ा ज़रूरी है. अगर हम इस process को understand करेंगे, तो हम अपनी website को accordingly optimize कर सकते हैं. अगर हम search engine की बात करें कि search engine कैसे आपके content को discover करता है, कैसे उसको rank करता है, तो इस process को understand करनेंगे हम, How does Google find, analyze and rank your content? सबसे जो पहली stage Google की है, वो है discovery stage. Discovery stage में क्या होता है? Google का जो bot है, जो crawler है, वो आपकी website पे आता है, और अगर आपकी website crawlable होगी, तो वो इसको crawl करेगा. crawl करने के बाद, आपका जो content है, उसको वो assess करता है, उसकी authority देखता है, कि आपका जो content है, वो कितना अच्छा content है, वो unique content है, या आपने कहीं से copy किया है, content के बाद, आपकी वो website की authority देखेगा. Authority में क्या करेगा? Build authority, वो ranking आपकी देखता है, by getting lots of high quality links to your website. वो देखता कि आपकी जो website है, उसके links कहां कहां पे हैं, वो कौन सी website, क्योंकि जब भी हम authority की बाद करेंगे, तो backlinks की बाद आएगी. तो हमारी website किन websites के साथ linked है, उसको वो assess करता है, और उसकी वो ranking उन links की base पर करता है. अब हम देखेंगे के जो discovery stage है, वो किस तरह से काम करती है, search engine bots discover your content by crawling it. वो इस पे आता है, crawl करता है. उसके बाद जो अगली stage होती है, दूसरी stage है वो relevance, यानि अगर हम overall discuss करें, तो three stages हैं. पहली में discovery है, दूसरी में relevant stage है, और तीसरी में ranking stage है. Relevant stage में क्या होता है? Search engine bot decide how relevant your content is by indexing it based on signals like keywords. अब जब किसी ने search करना है, तो उसने keyword से search करना है. क्या आपके content के अंदर, ऐसे keywords मौजूद हैं, जिनका search volume जादा है, और अगर उनका search volume जादा है, ऐसे golden keywords आपने content के अंदर रखे हैं, तो वो उसको relevancy उसकी consider करेगा, कि ये ज़्यादा relevant content है, तो relevancy के हिसाब से आपकी rating ज्यादा बढ़ जाती है. तो relevance count करने के बाद, definitely जो तीसरी stage है, वो authoritativeness उसने check करनी है, आपकी website की authority check करनी है, और authority के बारे में हम discuss कर चुके हैं, कि आपकी website के backlinks देखे जाएंगे, कि आपकी website कितनी अच्छी website के साथ linked है, number of backlinks भी count करते हैं, but the most important thing जो matter करती है, that is the quality of backlinks, क्योंकि जिन website के साथ आपकी website connected होती है, वहाँ से आपकी traffic तो आनी है, लेकिन वहाँ से technical language में, हम उसको कहते हैं कि link juice भी आता है, अगर वो website जिसके साथ आपका link बना है, उसकी authority बेतर है, तो उसका advantage आपकी website को भी मिलेगा, link juice आपकी website को भी मिलेगा, तो आपकी website की authority decide होती है, आपके link juice पे, search engine bot rank your content in search result, based on the site's SEO authority, आपकी authority directly impacts ranking strength, जितनी ज़्यादा आपकी authority बेतर है, उतनी ज़्यादा आपकी ranking strength बेतर है, जितने ज़्यादा आपके पास back links है, उतनी ज़्यादा आपकी ranking बेतर है, तो ranking is directly proportional to the number of backlinks, as well as the quality of backlinks, यनि लिंक जूस जिसके पास जतना जादा होगा वो वेबसाइट उतनी जादा रैंकिंग में उपर आएगी आई ये इस एक्जामपल को हम इस तरह से समझते हैं कि जिस तरह एक लाइबरेरी में आप जाते हैं तो लाइबरेरी में अगर आपने कोई पर्टिकुलर बुक फाइंड करनी हैं तो वो बुक कैसे फाइंड करना कैसे आपको असान होगा वो तब ही असान होगा जब वो बुक्स प्रॉपर शेल्फ में लगी होगी और अगर किसी खास बुक पे आपने जाना है तो आप उस बुक की कैटेगरी में जाते हैं फिर कैटेगरी में उस रैक में जाके असानी के साथ आप उसको देख लेते हैं इसी तरह Google भी अगर उसने कोई content find करना है तो वो जब उसने content find करना है तो उसने जो तर्तीब लगाई हुई है जो indexing की हुई है और जो ranking उसने decide की हुई है उस हिसाब से उसने content find करना है तो इसमें three steps के बारे में हमने देखा कि there are three steps Google uses to find, analyze and rank your content जिसमें first में हमने discuss किया कि discovery stage है जिसमें आपका content discover होता है और इसमें आम तोर पर problem यह होता है कि कुछ ऐसी websites होती है कि जिन पे bot जो है वो जा नहीं सकता, discovery उनकी possible नहीं होती उस पे कुछ technical issues होते हैं उनको हम later on बात करेंगे यनि बिल्कुल website ऐसे है कि जैसे आपने को library में book find करनी है, book अगर organized तरीके से होगी तो आपके लिए find करना आसान है इसी तरह जब google bot आपके website पे आएगा तो वो तब ही आएगा कि अगर आपकी website कहीं पे index हुई हुई है फिर हम उसमें देखते हैं कि उसने क्या करना है, google bot ने क्या करना है, उसको relevancy check करके index उसको कर देना है और तीसी stage में उसकी ranking decide होती है, और ranking decide होने में back links की evaluation की जाती है कि आपके जो website है, वो कितनी website के साथ link है और उससे वहाँ से कितना उसको जो है, वो link juice मिल रहा है और उस हवाले से जो है, वो आपकी ranking जो है, वो decide होती है बिलकुल ऐसे कि जैसे एक बुक है जो best seller book है वो कैसे decide होती है best seller book content जो है वो सकते मुख्तलिफ writer ने same तरह का लिखा हो लेकिन जो best seller होता है वो उस book को किया जाता है जिसके writer की भी authority for example एक book जो है वो Brian Tracy ने लिखी है और एक book को इफ्तखार अंजम ने लिखी है same content है same topic पे है तो best seller कौन सी बनेगी Brian Tracy की book क्योंकि उसकी एक अपनी authority है उसका एक अपना experience है दुनिया उसके बारे में जानती है तो यह authority जो है वो बहुत ज्यादा matter करती है कि आपकी website की authority बहतर है अब जो आप उसके उपर content लिखेंगे वो relevant content होगा तो वो definitely आपकी website rank करेगी और अगर एक नई website ने उसी तरह का relevant content लिखा है तो वो rank में उपर नहीं आ सकता क्योंकि सिरफ relevancy important नहीं है बलके authority जो है वो ज्यादा important है तो website जब authoritative हो जाती है तो जब भी आप content लिखते हैं त how do you determine authority authority का कैसे पता चलता है number one the content is talked about a lot ऐसा content होना चाहिए जिसके बारे में लोग search कर रहे है the content is referred to a lot जिसमें लोग refer कर रहे हो link आपका जो है वो content को कर रहे है the content is cited in other words जैसे मुक्तलिफ जगह पे उसका जिकर हो cited हो तो वो content की authority होती है discovery relevance and authority are dependent on one another यह independent नहीं है यह dependent है discovery relevance और authority अगर relevance है और तो authority नहीं है तो फिर भी आपका content rank नहीं कर सकता लेकिन अगर authority है relevance नहीं है तो फिर भी content rank नहीं करेगा तो यह सारी चीजें interrelated है if your content isn't relevant then it has little chance of ranking no matter how authoritative it is and if your website isn't authoritative then it has little chance of ranking no matter how relevant it is तो यह दोनों चीजें बड़ी important है कि authority भी important है relevance भी बहुत important है तो आज की lecture में हमने discuss किया कि आपकी जो website है वो किस तरह से rank होती है Google में या किसी भी search engine में किस तरह से rank होती है झाल